ओम सिरी गनी सायनम दोस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 अक्टूबर सौंबार के रासी फलक के बारे में कि हदन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और सुवास्थ की महत्पपूर्ण जानक और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चैनल दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मी नरासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटेव रहने वाला है दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाब के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बाहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामकाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साती सात शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पैरणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ज्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गणमाने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दौरान आप किसी प्रॉपर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रॉपर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिंदिकी पूरी तरह से जिएंगे जा दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जा दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी महनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा ज्यां दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐसंतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांति के साथ साथ कर व्यवसाय में भी आज व्यवदान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिस्थानियों से कर यूजनाओं में बादाय उत्पन हो सकती है अत्य सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहे दोस्तो साथिसाथ आपका शक्की स्वभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर ज़्यादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खडी कर सकता है इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पन लाएँ पिता का सम्म करें कुछ मतवेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथ साथ आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कौनों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यत्राओं के करण पनपने के करण आपको समझस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं अजब की लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तों अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बह अति उत्तम रहेगा जा दोस्तों विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्य आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प् शही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपकी गुपत योजनाओं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी जा दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फाइदा होगा जहां दोस्तो वेवसाईक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज के कारोबार विस्तार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथिसाथ आपको पैसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके ल पन्दित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्य ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रेने वाला हैं दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेड़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे। थोड़ा साफधान रहें। दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। एक लोटे में दूद या फिर जल भरकर अपने सिरहाने रखें और फिर सो जाएं। और जिहां दोस्तो इसके बाद आप अगली सुबा यानि मंगलवार की सुबा जल्दी उठें। इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद आप उस लोटे को भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए पीपल की जड़ में अरपित करें। जिहां दोस्तो इतना करने मातर से ही भगवान भोलेनात बहुत जल्द प्रसन होंगे और आपकी समस्त मनों कामनों को पूर्ण करेंगे। जिहां दोस्तो आप इस सुपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा। दोस्तो भगवान भोले नात का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोले नात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद